चलिए अब ये हो जाने के बाद बस दो लाइन ही बची। ये हो जाने के बाद अपना एम्पियर का नियम। एम्पियर का नियम कहता है बी डॉट डी एल का line integration equal to mu naught into I total. I total, समझना जी। तो एम्पियर के नियम से, तो यहाँ लिख देता हूँ बाई एम्पियर रूल, एम्पियर के परिपथीय नियम से इंटीग्रेशन कंप्लीट, बी का लाइन इंटीग्रल फुल लूप में बराबर म्यू नॉट इंटू कितना आई, इसको हिंदी में आई कुल। अब बोलोगे सर अब इस बार आपने कुल क्यों लिखा, इसके पहले तो क्यों नहीं, नहीं लिखा? क्योंकि इस समय कुल धारा निकालने की समस्या अपने सामने अभी तक नहीं आई थी। अब इस बार कुल धारा निकालने की समस्या पहली बार आ रही है। अब आप देखेंगे कैसे आ रही है। बी डॉट डी एल कितना निकला है बेटा, B into L, mu naught into, सावधान भाई साहब, हाँ एक फेरे से जाने वाली धारा कितनी है बोलो, एक फेरे से जाने वाली धारा कितनी है, तो एन फेरों से जाने वाली धारा कितनी होगी, एन आई, पता है ना। जब एक टर्न मारते हो तो धारा आई जाती, तो दो राउंड लगाओगे तो धारा बढ़ेगी ना, टू आई होगी ना, है ना। तो एन फेरे से जाने वाली धारा कितनी होगी, एन आई। टोटल फेरे कितने हैं, कैपिटल एन, कितने हैं, कैपिटल एन, हाँ है ना। तो जब एक फेरे से जाने वाली धारा आई है तो एन फेरों से जाने वाली धारा कितनी होगी बच्चे, एन आई। और अभी अभी मैंने बताया था एन आई बराबर होता है N into small N into, और जहाँ पे स्मॉल एन है प्रति एकांक लंबाई में फेरों की संख्या। तो लियो भाई साहब रख रहा हूं मैं B into L mu naught, इसकी जगह एन इंटू कितना, इंटू कितना, हम्म, एल से एल कैंसिल, आंसर आ गया चुंबकीय क्षेत्र B equal to mu naught N I. अब याद रखिएगा यहाँ जो स्मॉल एन आ रहा है कैपिटल एन नहीं आ रहा है, और स्मॉल एन का मतलब प्रति एकांक फेर, अ, अ, लंबाई पे फेरों की संख्या, B equal to mu naught N I. यही परिनालिका के अंदर किसी भी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र होता है। अब एक पॉइंट रटने वाला है उसको भी रट लीजिए कि परिनालिका के केंद्र पर यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र हर जगह इतना होता, मगर यदि आप कोने की बात करो बच्चों, चुंबकीय क्षेत्र जस्ट आधा हो जाता है। यहां पर बीच में यहां पर हर जगह इतना रहेगा। मैंने बोल दिया रटने की बात करो, किसकी बात, तो उसमें दिमाग दिमाग मत चलाओ कि क्यों कैसे हो जाता है, बस रटना है कि अगर आप कोने पर बात करो एंड पर, बी एंड, तो चुंबकीय क्षेत्र आधा हो जाएगा। तो कॉम्पिटेटिव के लिए लिखवा देता हूं मैं बी एंड, एंड यानी हिंदी में बोलते हैं सिरा, क्या बोलते हैं, सिरा पर चुंबकीय क्षेत्र होगा, बोलो B mu naught N I upon कितना, टू। समझ में आया कि नहीं आया? मतलब बीच में एकदम फिक्स होता है और कोने पर फटाक से एकदम आधा हो जाता है।
सर ये बार मैग्नेट का
नहीं, बार मैग्नेट की जानकारी नहीं है। बार मैग्नेट में मैं ये नहीं बता सकता हूं कि फील्ड एग्जैक्टली कितना होता है, समझ गए ना। हम केवल परिनालिका की बात कर रहे हैं, बार मैग्नेट में क्या होता है इसकी जानकारी मेरे को नहीं है। बार मैग्नेट में बाद में बताएंगे, है ना। अगर बार मैग्नेट का डेरिवेशन करना है तो फिर अलग से उसका डेरिवेशन करना पड़ेगा, लेंथ निकालनी पड़ेगी, एरिया निकाल करके सब कुछ उसके छोटे छोटे मैग्नेट बनाने पड़ेंगे, फिर ऐड करना पड़ेगा सबको। चलिए नोट कर लीजिए। हाँ, आप कोई डाउट आप लोग का इससे संबंधित? पक्का समझ में आ गया ना अच्छे से? आप देख लो भाई मिश्रा जी, देख लो कहीं पर कोई डाउट है तो देख लीजिए, ठीक है ना। ये मेन चीज़ है बेटा। आई धारा कुल एक फेरे से धारा आई है, एन फेरों से कितनी होगी? एन आई, और एन बराबर है small N into L, L से एल कैंसिल हो गया, बस आ गया आंसर अपना। आपसे यहीं तक पूछा जाएगा, ठीक है ना। तो इसलिए परिनालिका के अंदर किसी भी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बी बराबर mu naught into N I.